ऐसा लगता है कि शोव ये रिष्टा के मेकर्स ने ओडियंस को रूलाने की धान रखी है शोव में पांच साल के लीब के बाद एक एक करके ऐसे ट्विस्ट आ रहे हैं जो बेहत इमोशनल है आपको याद ही होगा कि Crazy for TV ने आपको पहले भी हिंद दिया था कि नाइरा के बेटे कैरव और कार्टिक के बीच एक अनूठा रिष्टा बनेगा अब इस रिष्टे की डिटेल्स भी सामने आ गई है दरसल कार्टिक और कैरव के बीच का ये रिष्टा फोन पर बनेगा जी हाँ शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि कार्टिक के पास आकसिडेंटली कैरव का फोन आ जाता है हलाकि कैरव से कार्टिक की पहली बार में बात नहीं हो पाएगी क्योंकि बात करने से पहले ही कार्टिक का मोबाइल फोन स्विश्ट आफ हो जाएगा लेकिन इसके बाब जूद कार्टिक उस बच्चे के साथ एक कनेक्शन महसूस करेगा शो से जुड़े सोर्सिस के मुदाबिक धीरे-धीरे कहानी में कार्टिक और कैरव की फोन फ्रेंड्शिप दिखाए जाएगी जोकि मज़िदार होने के साथ साथ काफ़ी एमोशन भी होगी जी हाँ कार्टिक और कैरव एक दूसरे से फोन फ्रेंड की तरह बात तो करेंगे लेकिन दोनों को ही एक दूसरे के साथ अपना रिष्टा पता ही नहीं होगा कार्टिक कैरव से एक नज़दी के महसूस करेगा और उससे मिलना चाहेगा लेकिन केरव और कार्टिक मिल नहीं पाएंगे हाला कि कार्टिक और केरव के सनोखी रिष्टे के साथ साथ कार्टिक की जिंदगी में वेदिका और नायरा के भी अलग-अलग ट्राक चलते रहेंगे कुल में आकर शो की आउडियंस अगले कुछ हफ्तों में हर तरफ एक इमोशनल मोहल देखेगी कार्टिक और केरव का इमोशनल रिष्टा, कार्टिक की नायरा के लिए इमोशनल तड़प और वेदिका के दिल में कार्टिक के लिए प्यारी इमोशनल चाहर आपको बता दें कि 5 साल के लीब के बाद कहानी को भी लोग काफी पसंद कर रहे हैं और शो के राइटर्स भी लगातार कहानी में ऐसे ऐसे ट्विस्स ला रहे हैं जो लोगों का इंट्रेस्ट इस शो में लगातार बनाए रख रहा है